हमारे साथ में सुरेंद्र नारायण सिंह है और हम जानते हैं कि विधायक जी ने जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है, वाकई जमीनी हकीकत में क्या क्या विकास हुआ और किस तरह से विधायक जी हमारे साथ में, हम विधायक जी से ही जानते हैं कि उन्होंने पाँच साल में जनता के बीच कितना गए थे और क्या क्या विकास हुआ है। क्या कहेंगे जिस तरह से चुनाव अब दो हज़ार बाईस का, दो हज़ार सत्रह में विधायक आप बने थे और दो हज़ार बाईस के चुनाव का बिगुल बज चुका है, किस तरीके से देखते हैं और इस बार का जो चुनाव का माहौल है दो हज़ार सत्रह से कहीं ना कहीं अलग है, क्या टक्कर दिख रहा है?
सबसे पहले तो मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से अपने सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामना देता हूं, उनको धन्यवाद देता हूं। आपने जो क्वेश्चन किया है, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी जो इस समय हिंदुस्तान में एक विकास पुरुष के रूप में उनकी गणना होती है और वो हमारे अपने इस संसदीय क्षेत्र के सांसद भी हैं, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री हैं, लोकप्रिय प्रधानमंत्री हैं, उनका ये संसदीय क्षेत्र है। तो स्वाभाविक है कि जिस तरह से चौबीस घंटे में अट्ठारह घंटे बीस घंटे जग कर वो देश की सेवा करते हैं, देश के विकास में के लिए काम करते रहते हैं, उस तरह उनके संसदीय क्षेत्र में हम सब जितने लोग विधायकगण हैं वो सभी लगातार मेहनत परिश्रम कर रहे हैं कि अपने क्षेत्र का विकास अधिक से अधिक हो सके। विकास के संदर्भ में आपको बताना चाहूँगा, आज अभी अगर पाँच मिनट रुक जाते हैं आप तो आपको तीन करोड़ रुपए का लगभग साठ सड़कों का अभी शिलान्यास करने आज जा रहा हूं। कल मैंने आठ सड़कों का शिलान्यास किया है, अभी दो दिन पहले पंद्रह सड़कों का शिलान्यास हुआ है। लगातार रोहनिया विधानसभा क्षेत्र में जब से मैं विधायक हुआ हूं लगातार क्षेत्र के विकास में लगा हूं रात दिन। आपको एक जानकारी और दूंगा, मेरे जो क्षेत्र था वो शहर के किनारे अभी लगभग सटा हुआ तमाम बड़े क्षेत्र हैं, उनमें जो विकास की स्थिति थी वो इतनी दयनीय थी कि जिसको आप कह नहीं सकते।